और अमेठी में बीजेपी ने एक बार फिर से केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी को ही दांव पर लगाया है, मैदान में उतारा है। स्मृति ईरानी लगातार अमेठी में चुनाव प्रचार कर रही हैं और करीब हर मंच से राहुल गांधी पर टारगेट भी करती हैं। स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी पर परिवार बदलने का भी आरोप लगाया है।
तो की दुहाई इतनी दी, फिर वायनाड चले गए। वायनाड जाकर जब नामांकन पत्र भरा तो घोषित कर दिया कि अब वायनाड ही उनका परिवार है। हमने कहा वाह भैया, लोगों को रंग बदलते देखे थे, परिवार बदलते पहली बार देख रहे हैं। अरे औरत भी जब ब्याह करती है, ससुराल जाती है तो जीवन भर मायके का सम्मान रखती है भैया। लेकिन ये तो अद्भुत ही है, ना रिश्तों का सम्मान रखा, ना लापता सांसद को झेलना इतने साल उसका सम्मान रखा।
और हमारे साथ जुड़ गए विशाल प्रताप सिंह। विशाल, लगता है कि जो अमेठी और साथ ही साथ रायबरेली में जो कांग्रेस कार्यकर्ता है उनकी आज जो उम्मीदें हैं या फिर कहें कि इंतजार खत्म होने जा रहा है, वहां पर किस तरह का रिएक्शन है? क्या उनको लगता है कि वाकई में एक बार फिर से अमेठी से राहुल गांधी आएंगे और सोनिया गांधी की जगह पे प्रियंका गांधी को उतारा जाएगा?
देखिए अमित, जो हमारे सूत्र हैं वो हमको बता रहे हैं कि अमेठी और रायबरेली में अगर कांग्रेस पार्टी ने अभी तक अपना कैंडिडेट घोषित नहीं किया है तो उसके पीछे बड़ी वजह, मुख्य वजह यही है कि अमेठी से राहुल गांधी और रायबरेली से प्रियंका गांधी वाड्रा चुनाव लड़ने के लिए आ सकते हैं। कारण यह है कि अगर कोई भी नया प्रत्याशी उतारा जाता अमेठी और रायबरेली में तो हंड्रेड परसेंट उसको ज़्यादा समय दिया जाता क्षेत्र में प्रचार करने के लिए, अपनी बातों को लोगों तक पहुंचाने के लिए और उस क्षेत्र को समझने के लिए। लेकिन स्ट्रैटेजी के तहत छब्बीस अप्रैल का इंतजार किया गया, वायनाड में वोटिंग खत्म हो गई, कांग्रेस का जो मिशन साउथ है वो कहीं गड़बड़ाने ना पाए, वायनाड में वोटिंग का कहीं असर ना पड़ जाए, इन सारी स्ट्रेटजीज को ध्यान में रखते हुए अमेठी और रायबरेली के कार्यकर्ताओं से बातचीत करते हुए और अमेठी और रायबरेली के कई कार्यकर्ताओं को दिल्ली बुला करके टीम राहुल ने, टीम प्रियंका ने बातचीत की है, कई राउंड की बातचीत की है और ये माना जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी की जो आज सीईसी है उसमें बाकायदा ऐलान हो सकता है कि राहुल गांधी अमेठी से और प्रियंका गांधी वाड्रा रायबरेली से कैंडिडेट होंगे, उम्मीदवार होंगे। लेकिन सबसे बड़ी वजह यही है कि अभी तक उम्मीदवारों का ऐलान ना होना इस बात का कयास पक्का करता है, IndiaTV की खबर पर मुहर लगाता है कि आज जो ऐलान हो सकता है उसमें अमेठी से रायबरेली और जी।
जी ठीक। विशाल, एक और चीज जी, एक मैं चीज जानना चाहता हूं कि क्योंकि देखिए 2019 से काफी कुछ बदल चुका है और वहां जो विधानसभा क्षेत्र में भी बीजेपी ने अपनी पकड़ बना ली है अमेठी और रायबरेली में, ऐसे में वाकई में क्या गढ़ बचा हुआ है, इतनी मजबूत स्थिति है कांग्रेस की इन दोनों जगह पे?
देखिए, परसेप्शन की यहाँ पे लड़ाई अमित बहुत बड़ी है। कांग्रेस पार्टी भले ही पिछले लोकसभा चुनाव में सिर्फ और सिर्फ रायबरेली एक सीट बचा पाई हो, लेकिन अगर बात किया जाए उत्तर प्रदेश की, सबसे बड़ा राज्य है, 80 लोकसभा सीटें आती हैं और परसेप्शन के लिहाज से अगर इस प्रदेश से जहां से गांधी परिवार का नाता पारिवारिक रहा है, अगर वहां से गांधी परिवार नहीं लड़ता है चुनाव, बैक ऑफ कर जाता है, तो कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं का मनोबल कांग्रेस पार्टी को जो संगठन से जुड़ाने की कोशिश की जा रही है उस पर, और प्रियंका गांधी वाड्रा ने पिछले चुनाव में जो यहाँ मेहनत की थी उस पर कहीं ना कहीं असर पड़ेगा। यही वजह है कि अमेठी की अगर बात कर लिया जाए तो दो लोकसभा सीटें अगर बात कर लिया जाए तो चार जो विधानसभा सीटें हैं अमेठी लोकसभा में, उसमें दो पर बीजेपी का कब्जा है, लेकिन जो दो सीटें समाजवादी पार्टी के पास हुआ करती थी, हमें ध्यान देने वाली बात यह है, उसमें से राकेश प्रताप सिंह भारतीय जनता।
जी ठीक, लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है कि एक परसेप्शन वो बहुत अहम हो जाता है, क्योंकि बाकी जगह पे तो चुनाव लड़ रही है ना यहां पर कांग्रेस। ऐसे में अगर उनके सबसे बड़े नेता गांधी परिवार के लोग अगर उत्तर प्रदेश में चुनाव नहीं लड़ेंगे तो मैसेज किया जाएगा। राहुल गांधी वायनाड के साथ अमेठी से भी चुनाव लड़ेंगे और इस पर आखिरी मुहर आज कांग्रेस चुनाव समिति के बैठक में लगने जा रही है, ऐसा माना जा रहा है। लेकिन राहुल गांधी बीजेपी पर अटैकिंग मोड में है। राहुल गांधी ने भारतीय जनता पार्टी को भारतीय चोंबू पार्टी यानी कि खाली लोटे वाली पार्टी बताया।
अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूं बीजेपी क्या करने जा रही है। भारतीय चंबू पार्टी, भारतीय चंबू पार्टी, नरेंद्र मोदी जी की पार्टी, खाली खाली चंबू। ड्राउट रिलीफ के लिए आपको 18,000 करोड़ रुपए देना था, खाली चंबू दिया। फाइनेंस कमीशन 60,000 करोड़ रुपए नहीं दिए, सिर्फ खाली चंबू। भारतीय चंबू पार्टी।